हेलो दोस्तों, आज दिखाऊंगा अगर आप Xiaomi का फ़ोन, redmi का फ़ोन या poco का फ़ोन यूज़ करते हैं तो उसके अंदर आप 5G कैसे एनेबल करेंगे। आप ये वीडियो देखिए, आप 200% आपका फ़ोन में 5G चलेगा। तो कुछ कंडीशन है, तो जान लेते हैं क्या कंडीशन है। फर्स्ट, आपका फ़ोन, फ़ोन में 5g network area के अंदर रहना चाहिए। आप जो फ़ोन यूज़ करते हैं वो 5g network के अंदर रहना चाहिए और फ़ोन में 239 से ऊपर रिचार्ज होना चाहिए और आपका फ़ोन 5G होना चाहिए। ये तीनों कंडीशन है और कुछ कंडीशन नहीं है। ये तीनों कंडीशन अगर फुलफिल अप होते हैं तो ये वीडियो पूरा देखिए, आपका फ़ोन में 100% 5G चलेगा। आप poco, Xiaomi या redmi का फ़ोन होने से ही चलेगा। तो ये तीनों कंडीशन फुलफिल होने के बाद आप प्ले स्टोर में जाएंगे और जियो ऐप को आप ओपन करेंगे। अगर आपका फ़ोन में नहीं है तो इंस्टॉल कर लेंगे। तो जियो ऐप ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद देखिए ऐसा इंटरफेस आएगा। उसके बाद देखिए फै-, पहला जो ऑप्शन है मोबाइल, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद थोड़ा नीचे आना है। नीचे आने के बाद देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन दिखा है, congratulation you have been upgrade to Jio welcome offer. Get start पे मैं क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद देखिए Jio welcome offer okay, handset 5G compatibility okay. तो कंडीशन जो जो है आपका फ़ोन अपडेट होना चाहिए। मैं मेरा फ़ोन अपडेट कर लिया था पहले ही। देखिए चेक your 5G settings, मतलब आपको सेटिंग्स में चेक करना होगा। तो गो टू सेटिंग्स में हम चलते हैं। गो टू सेटिंग्स में आने के बाद आप सेटिंग्स से भी आ सकते हैं। SIM card and mobile network पे जाना है। उसके बाद एडिशनल सेटिंग्स देखिए यहाँ पे, यहाँ पे कुछ नहीं है। यहाँ से आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद फिर से आपको SIM card and mobile network पे जाना है। फर्स्ट सिम जियो पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए प्रेफर नेटवर्क टाइप, यहाँ पे आपको प्रेफर 5G कर लेना है। करने के बाद ही आपका फ़ोन में 5G on हो जाएगा, लेकिन उसके बाद फिर से 4G हो जाएगा। तो 5G continue चलने के लिए कुछ आपको सेटिंग्स बता देता हूँ। 5G continue चलाने के लिए आपको डायल पैड में जाना है। कुछ सेटिंग्स करना है तो सेटिंग्स के लिए पहले डायल पैड में जाना है। डायल पैड में जाना जाके ये आपको टाइप करना है। देखिए अच्छे से देख लीजिए, star hash star hash seven two double six double three hash star hash hash star hash star. तो ये आप लिख लीजिए। देखिए star hash star hash seven two double six double three hash star hash star. देखिए show 5G network mode selection, mode selection का जो ऑप्शन है वो हाइड रहता है, तो ये डायल करने के बाद ये वो अनहाइड हो जाता है। अभी देखते हैं, ये ऑप्शन आपको पहले भी दिखाया था, अभी फिर से मैं दिखा देता हूँ। देखिए सेटिंग्स में जाने के बाद सेटिंग्स में जाने के बाद SIM card and mobile network पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद एडिशनल सेटिंग्स, देखिए पहले ये ऑप्शन नहीं था, एस ए मोड, तो एस ए मोड जो ऑप्शन है वो आ गया है। कुछ लोगों का फ़ोन में ऐसे N S A plus S A mode भी आता है, तो ये आने के बाद ये तीन number N S A plus S A mode आपको एनेबल करना है। आपका मोबाइल अगर एस ए मोड है आपको एस ए मोड he on कर देना है। ऑन करने के बाद देखिए दूसरा जो सेटिंग्स है वो भी आपको दिखा देता हूँ। यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद फिर से आपको डायल पैड पे जाना है। तो अभी आप जो डायल करेंगे star hash star hash four six three six hash star hash star select करने के बाद आपका फ़ोन इन्फॉर्मेशन वन, वन में मेरा जियो है तो इस पर आपको क्लिक करना है। फ़ोन इन्फॉर्मेशन वन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए ये ऑप्शन आपको मिलेगा, ये ऑप्शन आपको देखने मिलेगा। तो देखिए सेट प्रेफर नेटवर्क टाइप, इस पर आपको क्लिक करना है। सेट प्रेफर नेटवर्क टाइप, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए आपका N R L T G S M C D M ऐसे रहेगा। एन आर ओनली आपको करना है। एन आर ओनली करने के बाद आपका ये सेकेंड सेटिंग्स ख़त्म। अब यहाँ से आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपको प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद एक छोटा सा ऐप आपको डाउनलोड करना है। देखिए आपको डाउनलोड करना है एक्टिविटी लॉन्चर। तो एक्टिविटी लॉन्चर देखिए ऐसा इंटरफेस आपको दिखाएगा। इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल कर लेता हूँ। बहुत ही छोटा ऐप है, वन एम बी या टू एम बी ऐसा है। तो इसको ओपन कर लेना है। इसको ओपन करना है आपको। ओपन करने के बाद देखिए इसको ओके कर देना है। अभी लोडिंग होगा। लोडिंग होने के बाद थोड़ा आपको वेट करना है। थोड़ा सा वेट करने के बाद देखिए लोडिंग हो रहा है। लोडिंग होने के बाद देखिए ये ऑन हो गया। ऑन होने के बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है। देखिए सर्च करना है, अच्छे से देख लीजिए मैं क्या लिख के सर्च करता हूँ। बी ए एन डी बैंड लिख के स्पेस देना है और कुछ नहीं करना, बैंड लिख के स्पेस देना है। तो फर्स्ट जो सेटिंग है set set radio band mode, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे बहुत कंट्री का नाम आएगा, आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद जो सेकंड ऑप्शन है सेट रेडियो बैंड मोड, इस पर क्लिक करना है। सेकंड ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे जो सिलेक्शन है तो सिलेक्शन को आपको ऑन कर देना है।
ये ऑप्शन को ऑन करने के बाद आपका फ़ोन में कभी भी 5G का कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। आपका एरिया में अगर 5G का स्ट्रॉन्ग नेटवर्क है तो कभी भी 4G में कन्वर्ट नहीं होगा। कंटिन्यू 5G आपका नेटवर्क प्रोवाइड करेगा जियो ट्रू 5G। तो कमेंट में ज़रूर बताना आपका फ़ोन 4G हो रहा है कि नहीं। अभी देखिए 5G कंटिन्यू चल रहा है, देखिए 5G ऊपर नेटवर्क दिखा रहा है। आपका कोई भी redmi का फ़ोन, Xiaomi का फ़ोन या poco का फ़ोन हो, आप ये सेटिंग्स करने के बाद आपका फ़ोन में 5G तो 100% चलेगा, लेकिन और 5G से 4G convert नहीं होगा, कंटिन्यू 5G में ही स्टेबल रहेगा। ये ऑप्शन, ये सेटिंग्स करने के बाद देखिए 5G चल रहा है कंटिन्यू। और 5G का, jio 5G का स्पीड कितना है तो आपको पता ही है। तो इस ऑप्शन को एनेबल करने के बाद आपका कोई भी फ़ोन हो, कोई भी Xiaomi, poco या redmi का फ़ोन हो, आपका फ़ोन में 5G चलेगा ही चलेगा। और 5G का फोर, 5G से 4G कभी भी कन्वर्ट नहीं होगा अगर आपका स्ट्रॉन्ग 5G network area में आप हो। कमेंट में ज़रूर बताना आप कौन सी एरिया में रहते हैं और आप कौन सी मोबाइल यूज़ करते हैं और आपका फ़ोन में 5G चल रहा है कि नहीं ये सेटिंग्स करने के बाद। तो मुझे लगता है कि ये सेटिंग्स करने के बाद आपका फ़ोन में 100% 5G चलेगा अगर आप तीनों क्राइटेरिया फुलफिल करते हैं तो। आपका फ़ोन में 5G network area में रहना चाहिए, 5G फ़ोन होना चाहिए और 239 से ऊपर रिचार्ज होना चाहिए और जियो का सिम तो 100% चाहिए। फिर आपका फ़ोन में 5G तो चलना ही चलना है। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करना, ऐसा और वीडियो चाहिए चैनल को सब्सक्राइब करके पास में बेल आइकन को बजा देना। मिलता है अगले वीडियो पे, तब तक के लिए खुश रहना, अच्छा रहना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।